हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, बहुत दिन हो गए मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी, रीज़न मैं कहीं और बिज़ी थी, इसके लिए रियली वेरी वेरी सॉरी। आज मैं लेकर आई हूँ कुछ वर्ड्स जिन्हें अगर आप डेली की बोलचाल में यूज़ करेंगे तो अपना एक बहुत ही अच्छा इंप्रेशन छोड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Blamestorming, इसका मतलब होता है अपनी गलती नहीं मानना, दूसरों को ही ब्लेम करना। यानी कि अगर आपने कुछ गलत किया है तो आप अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करोगे, आप दूसरों को ही ब्लेम करते रहोगे और दूसरों को ही उस गलती की वजह मानते रहोगे। अगर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जैसे कहना चाहते हैं ना कि उसका Blamestorming नेचर है, यानी कि वो अपनी गलती नहीं मानेगा, वो अपनी गलती दूसरों के ऊपर ही थोपता रहता है। तो यहाँ तो यहाँ हम कह सकते हैं his nature is Blamestorming. एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Before Blamestorming you should have checked the wire. Copyleft, ये एक तरह का लाइसेंस होता है जिसमें आप किसी के किए हुए काम को मॉडिफाई करके उसे दूसरी जगह यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जो कॉपीराइट फ्री हो। Freemale, ये वर्ड हम उस फीमेल के लिए यूज़ करेंगे जो अकेले रहना पसंद करती हो, यानी कि जिसे शादी में बंधना पसंद ना हो, जिसे लगता है कि उसको जीने के लिए एक अ, मर्द की ज़रूरत नहीं है। Consider, समझना, मुझे अपना ही समझो। Consider me as you own. Tragic, that makes you very sad, यानी कुछ ऐसा जो आपको बहुत दुखी कर दे। इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। It's tragic that she lost her mother. अब चलिए आते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, Autopsy. इसका मतलब होता है डेथ के बाद पूरी बॉडी को एग्जामिन करना, डेथ का रीज़न जानने के लिए। देखिए, ये जो वर्ड है मुझे कुछ दिन पहले ही सीखने को मिला है, जब मैं एक्टर समीर शर्मा की डेथ का रीज़न पढ़ रही थी। Mound, a large amount of something. देखिए, यानी किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा होना, और आप इसे मिट्टी या पत्थरों के टीलों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं इस वर्ड को। आप कोई छोटी सी पहाड़ी के लिए भी Mound वर्ड यूज़ कर सकते हैं। इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। I have a mound of work in office to do.
स्क्रीन पर जो वर्ड दिखाई दे रहा है इसकी अमेरिकन प्रोनाउंसिएशन होती है Sarcastic और ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन होती है Sarcastic. इसका हिंदी में मतलब होता है व्यंग्यपूर्ण, यानी कि जब आप किसी का मजाक बनाते हुए कोई बात कहते हैं तब हम कहेंगे Sarcastic. चलिए अब इसे एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। अगर आप किसी से कहना चाहते हैं आप मुझसे व्यंग्यात्मक लहजे में क्यों बोलते हैं, तो इसे English में कहेंगे why do you speak to me in tone of sarcastic. चलिए इसे एक और एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इस वर्ड की ज़रूरत हम में से सभी को पड़ने वाली है। तो सेंटेंस है, वह हमेशा अपनी व्यंग्यात्मक टिप्पणियों से मेरी भावनाओं को आहत करता है। इसको English में कहेंगे he always hurt my feelings with his sarcastic comments. और आपको एक और बात बताऊं, ये वर्ड मुझे कल ही सीखने को मिला है अपनी कोऑर्डिनेटर मैम से, और उन्होंने भी कल ही पहली बार इस वर्ड को सुना था डायरेक्टर सर के मुंह से। तो आप भी जब भी कोई कुछ बोलता है तो उसे ध्यान से सुनिए। English का कोई नया वर्ड अगर आपको सुनने को मिलता है तो उसे फटाफट सर्च कीजिए। देखिए ये वर्ड नया तो नहीं है, लेकिन हमने पहली बार सुना था। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। हिट कर दीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then bye bye. Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए बहुत दिन हो गए मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी, रीज़न मैं कहीं और बिज़ी थी, इसके लिए रियली वेरी वेरी सॉरी। आज मैं लेकर आई हूँ कुछ वर्ड्स जिन्हें अगर आप डेली की बोलचाल में यूज़ करेंगे तो अपना एक बहुत ही अच्छा इंप्रेशन छोड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Blamestorming, इसका मतलब होता है अपनी गलती नहीं मानना, दूसरों को ही ब्लेम करना। यानी कि अगर आपने कुछ गलत किया है तो आप अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करोगे, आप दूसरों को ही ब्लेम करते रहोगे और दूसरों को ही उस गलती की वजह मानते रहोगे। अगर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जैसे कहना चाहते हैं ना कि उसका Blamestorming नेचर है, यानी कि वो अपनी गलती नहीं मानेगा, वो अपनी गलती दूसरों के ऊपर ही थोपता रहता है। तो यहाँ तो यहाँ हम कह सकते हैं his nature is Blamestorming. एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Before Blamestorming you should have checked the wire. Copyleft, ये एक तरह का लाइसेंस होता है जिसमें आप किसी के किए हुए काम को मॉडिफाई करके उसे दूसरी जगह यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जो कॉपीराइट फ्री हो।
Freemale, ये वर्ड हम उस फीमेल के लिए यूज़ करेंगे जो अकेले रहना पसंद करती हो, यानी कि जिसे शादी में बंधना पसंद ना हो, जिसे लगता है कि उसको जीने के लिए एक, अ, मर्द की ज़रूरत नहीं है। Consider, समझना, मुझे अपना ही समझो। Consider me as you own. Tragic, that makes you very sad, यानी कुछ ऐसा जो आपको बहुत दुखी कर दे। इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। It's tragic that she lost her mother. अब चलिए आते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, Autopsy. इसका मतलब होता है डेथ के बाद पूरी बॉडी को एग्जामिन करना, डेथ का रीज़न जानने के लिए। देखिए ये जो वर्ड है मुझे कुछ दिन पहले ही सीखने को मिला है, जब मैं एक्टर समीर शर्मा की डेथ का रीज़न पढ़ रही थी। Mound, a large amount of something. देखिए यानी किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा होना, और आप इसे मिट्टी या पत्थरों के टीलों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं इस वर्ड को। आप कोई छोटी सी पहाड़ी के लिए भी Mound वर्ड यूज़ कर सकते हैं। इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। I have a mound of work in office to do. Screen पर जो वर्ड दिखाई दे रहा है इसकी अमेरिकन प्रोनाउंसिएशन होती है Sarcastic और ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन होती है Sarcastic. इसका हिंदी में मतलब होता है व्यंग्यपूर्ण, यानी कि जब आप किसी का मजाक बनाते हुए कोई बात कहते हैं तब हम कहेंगे Sarcastic. चलिए अब इसे एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। अगर आप किसी से कहना चाहते हैं आप मुझसे व्यंग्यात्मक लहजे में क्यों बोलते हैं, तो इसे English में कहेंगे why do you speak to me in tone of sarcastic. चलिए इसे एक और एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इस वर्ड की ज़रूरत हम में से सभी को पड़ने वाली है। तो, अ, सेंटेंस है, वह हमेशा अपनी व्यंग्यात्मक टिप्पणियों से मेरी भावनाओं को आहत करता है। इसको English में कहेंगे he always hurt my feelings with his sarcastic comments. और आपको एक और बात बताऊं, ये वर्ड मुझे कल ही सीखने को मिला है अपनी कोऑर्डिनेटर मैम से, और उन्होंने भी कल ही पहली बार इस वर्ड को सुना था डायरेक्टर सर के मुंह से। तो आप भी जब भी कोई कुछ बोलता है तो उसे ध्यान से सुनिए। English का कोई नया वर्ड अगर आपको सुनने को मिलता है तो उसे फटाफट सर्च कीजिए। देखिए ये वर्ड नया तो नहीं है, लेकिन हमने पहली बार सुना था। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। हिट कर दीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then bye bye.